देहरादून में दो दिवसीय ग्लोबल इन्वेस्टर समिट का आगाज हो गया है। एफआरआई में आयोजित समिट का शुभारंभ पीएम मोदी ने किया। समिट में देश दुनिया के कई निवेशक और उद्यमी जुटे। uttarakhand की परंपरा के अनुसार इन्वेस्टर समिट का शुभारंभ भी मांगल गीत के साथ हुआ। कार्यक्रम में the land of God Uttarakhand लघु फिल्म भी दिखाई गई और इस समिट की थीम शांति से समृद्धि रखी गई थी। और वहीं सीएम पुष्कर सिंह धामी और पीएम मोदी ने इन्वेस्टर समिट को संबोधित किया। और इस खबर पर तमाम जानकारी के लिए मेरे सहयोगी ज्ञानेंद्र तिवारी इस वक्त देहरादून से हमारे साथ जुड़ चुके हैं। ज्ञानेंद्र, ग्लोबल इन्वेस्टर समिट की शुरुआत हो चुकी है, दो दिवसीय ये कार्यक्रम रहने वाला है। प्रधानमंत्री और सीएम पुष्कर सिंह धामी ने आज जो है इन्वेस्टर्स को संबोधित भी किया है।
आ, बिल्कुल देखें तो जो इन्वेस्टर समिट आज शुरुआत हुआ है जिसका प्रधानमंत्री के हाथों खास तौर पे जो कोशिश है सरकार की uttarakhand में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश आए। एक इन्वेस्टर हमारे साथ हैं, उनसे बातचीत करते हैं। सबसे पहले आप अपना नाम बताएं।
गिरीश खंडेलवाल, नोएडा से।
गिरीश जी, कहाँ से आए हैं आप? कौन सी कंपनी है आपकी?
Amira wellness and resort private limited.
आप क्या uttarakhand में कौन सी संभावनाएं तलाश रहे हैं, कितना निवेश करना चाहते हैं?
हम लगभग पाँच से दस करोड़ तक का निवेश करना चाहते हैं और अगर ज़मीन खरीदने में अगर कोई यहाँ की सरकार के द्वारा बाधा न उत्पन्न की गई तो।
तो आप आज भी आए हैं, कल भी आने की बात कर रहे थे, क्या कुछ समझना चाह रहे हैं आप?
हम यहाँ के बारे में समझना चाह रहे हैं कि समिट में क्या क्या बताया जाता है, क्या क्या अगर कोई चीज़ हमको समझ में आती है तो उसके हिसाब से भी हम आगे वर्किंग कर सकते हैं।
uttarakhand में ही निवेश करने की आपकी सोच क्यों रही है? आखिर क्या आपको ऐसा लग रहा है uttarakhand में निवेश को लेकर?
एक तो ये एनसीआर से बहुत करीब हो जाएगा एक्सप्रेसवे बनने के बाद, और दूसरी बात यहाँ का जो पोल्यूशन फ्री एरिया है, बिल्कुल भी प्रदूषण नहीं है, जो कि स्वास्थ्य के लिए बहुत ही अच्छा है। इस वजह से यहाँ पे हम निवेश करना चाहते हैं और आने जाने का सिलसिला बनाना चाहते हैं।
अब प्रधानमंत्री का जो संबोधन रहा, उन कहते हुए नजर आए कि पहाड़ की जो पानी जवानी यहाँ काम नहीं आती है। क्या लगता है कि जो ये निवेश हो रहा है उससे कहीं ना कहीं कंपनियां यहाँ आकर्षित होंगी, संभावनाएं आपको लग रहे हैं uttarakhand में?
बिल्कुल संभावनाएं लग रही हैं और प्रधानमंत्री जी ने, हमारे माननीय प्रधानमंत्री जी ने बिल्कुल ठीक कहा है कि यहाँ का पानी और यहाँ की जवानी जो बाहर चली जाती है वो यहीं रहे तो क्या कुछ नहीं कर सकती।
यानी
और बाहर से भी लोग आएंगे उसको देख के, और यहाँ पे अगर सब कुछ ठीक रहेगा तो uttarakhand को सबसे अच्छा प्रदेश बनने से कोई रोक नहीं सकता।
तो कुल मिला के आप देख सकते हैं कि जो निवेशक हैं जो यहाँ अपना कहीं ना कहीं काम शुरू करना चाह रहे हैं, वो इस बात को मानते हैं कि यहाँ की जो भौगोलिक परिस्थिति है, यहाँ का पर्यावरण है, ये कहीं ना कहीं निवेश के लिहाज से कई मायनों में बेहद खास है। कई सेक्टरों के लिए विशेष तौर पे अगर हम देखें तो टूरिज्म का जो सेक्टर है या फिर जो एजुकेशन का सेक्टर है, ये सेक्टर ऐसा है जो uttarakhand में विशेष तौर पे काफ़ी तेज़ी से चलता रहा है। ऐसे में जो इससे संबंधित कंपनियां हैं, इसके अलावा जो कई ऐसे चाय बागान से संबंधित कंपनियां हैं जो चाय की खेती करना चाहती हैं, वो भी इसमें बढ़ चढ़ के हिस्सा ले रही हैं। और देखा जाए तो आज तकरीबन तीन हज़ार से अधिक निवेशक इस सम्मेलन का हिस्सा बने और देखा गया कि सभी निवेशकों को जो प्रधानमंत्री का संबोधन था, प्रधानमंत्री लगातार इस बात को दोहरा रहे थे कि uttarakhand के अंदर जो पहाड़ की जमानी और पहाड़ का पानी है उसका काम नहीं आता है, लेकिन अब ऐसा नहीं होगा।
हाँ। हम्म।
सरकार की ये कोशिश है, केंद्र सरकार की, कि uttarakhand में ज़्यादा से ज़्यादा निवेश हों। देखिए, आपने सुना होगा प्रधानमंत्री का संबोधन, तो आपने गौर किया होगा कि प्रधानमंत्री इस बात पे ज़्यादा फोकस कर रहे थे कि जो बड़े घराने के लोग हैं, जो बड़े लोग हैं, ज़्यादा से ज़्यादा जो डेस्टिनेशन मैरिज का ये कल्चर चल रहा है उसको ज़्यादा से ज़्यादा uttarakhand में करें, क्योंकि यहाँ नदियों किनारे पहाड़ों में डेस्टिनेशन जो मैरिज का एक बड़ा एरिया है वहाँ कराने को लेके।
हाँ।
और ऐसे में अगर प्रधानमंत्री की जो बातें थी कि तकरीबन 500 भी साल में अगर ऐसी शादियां होती हैं तो इसका बड़ा फायदा uttarakhand को मिलता हुआ नजर आएगा।
बिल्कुल। हम्म।
और एक नया कल्चर है डेस्टिनेशन मैरिज का, तो इस तरह की, की चीज़ें विशेष तौर पे इससे संबंधित जो कंपनियां हैं वो कहीं ना कहीं प्रभावित हो रही हैं जो इस तरीके के काम करते हैं। कई तरह की कंपनियां जो पहुंची थी उनका जो संबोधन प्रधानमंत्री का रहा, उम्मीद है कि इससे उनका कहीं ना कहीं रुझान यहाँ होगा। जैसा कि हम एक निवेशक से अभी बातचीत कर रहे थे तो वो कह रहे थे कि uttarakhand में जो पर्यावरण है, यहाँ की भौगोलिक परिस्थिति है, जलवायु है, यहाँ के जो सुरक्षा के लिहाज से जो चीज़ें हैं और जो दिक्कतें इन्होंने बताई कि लैंड से संबंधित जो परचेज करने की संबंधित जो दिक्कतें हैं उसको वो समझना चाह रहे हैं।
हम्म।
उन्होंने आज विजिट, विजिट किया है इस कार्यक्रम में, कल भी वो आने वाले हैं और इन चीज़ों को समझ रहे हैं। देखिए, कोई भी अगर करोड़ों रुपए किसी दूसरे राज्य में निवेश करता है तो वो सहूलियत चाहता है, वो ये चाहता है कि उन्हें हर वो सुविधा मिले जो वो आ, कंपनी खोलने में और उद्योग खोलने में होना चाहिए।
बिल्कुल।
तो ये इनकी कोशिश है। अब देखिए सरकार पूरी इसमें लगी है हर सुविधा देने में। इसमें कहीं ना कहीं निवेशकों को आपको विश्वास दिलाना होगा सरकार को कि वो जो चीज़ें ढूंढ रहे हैं वो सभी चीज़ें यहाँ मुहैया हो।
हम्म।
लोग जो निवेशक आ रहे हैं वो यहाँ के अधिकारियों, विभागों के तमाम ऐसे अधिकारी हैं, उनके साथ बैठ के मीटिंग्स होगी, क्योंकि कई टेबल का ये कार्यक्रम कल तक होने वाला है और निवेशकों को पूरा समझाने की कोशिश है। ये पूरा कार्यक्रम सरकार की रूपरेखा पे निर्भर करता है, सरकार की मॉनिटरिंग पे निर्भर करता है कि सरकार इस पे कितनी अपनी मॉनिटरिंग रखती है आने वाले समय में और इसे धरातल पर उतारने।
बिल्कुल। चलिए, बहुत शुक्रिया ज्ञानेंद्र हमारे साथ जुड़ने के लिए और ये तमाम जानकारी हम तक पहुंचा।